Good morning everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर एट, विषय सामाजिक विज्ञान, कक्षा नौ, हमारी डेट 24 जुलाई के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जो हम पढ़ रहे थे इतिहास की समझ, उसी का भाग तीन है ये, उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे हम। तो देखो, हमें पता है कि जो आपका परिवार है, मान लीजिए आपका आस पड़ोस से लेकर पूरे विश्व में जितनी भी घटनाएँ हो रही हैं, उन सभी का कारण क्या है? भूतकाल है या फिर इतिहास में छुपा हुआ है। ठीक है, तो इन्हीं घटनाओं के आधार पर भविष्य रचा जाएगा। किसी भी समय होने वाली कोई भी घटना किसी न किसी पह कार मतलब पहले घटी, जो पहले घटना घटी है उसका परिणाम होता है, उसका रिजल्ट होता है, या फिर भविष्य की घटना का कारण बनती है। इतिहास केवल भूतकाल को जानने के लिए ही नहीं बल्कि भविष्य को संवारने के लिए भी माध्यम है। जो गलतियां पीछे हुई वो आज ना हो तो उनसे सीखते हैं और अपने भविष्य को सुनहरा बनाते हैं। ठीक है, तो सातवीं शताब्दी में यूरोपीय व्यापारी थे जो भारत आए वो, तो धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, भारत में व्याप्त राजनीतिक अस्थिरता का, जो हमारी राजनीतिक अस्थिरता थी, लोगों में आपस में, राजाओं में इतनी मुठभेड़ होती थी, आपस में खुद खुद इतना लड़ते रहते थे, तो उन्होंने क्या किया, इस बात का लाभ उठाया और राजनीतिक प्रभाव बढ़ाने लगे। जो मुगल साम्राज्य है उसके विघटन के साथ क्षेत्रीय शक्तियां जैसे मराठा, सिख, जाट, बंगाली, अवध के नवाब, रोहिल्ले का मार्ग प्रशस्त हुआ। जो विदेशी व्यापार करने आए थे, मौका देखकर मालिक बन गए। वर्चस्व की होड़ में अंग्रेज विजेता बनकर उभरे। 200 वर्ष से भी कम समय में अधिकांश भारत पर उन्होंने क्या कर लिया, नियंत्रण कर लिया। ठीक है, पूरा उनका राज हो गया फिर। तो इस विदेशी वर्चस्व को मंगल पांडे, भगत खान, बेगम हजरत महल, रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे, इन जैसे बड़े बड़े नायकों ने क्या किया, विद्रोह किया 1857 में। तो विद्रोह के द्वारा अखाड़ों ने का उनको क्या किया कि जो अंग्रेज हैं इनको उखाड़ने का कि भाई इनका हम यहाँ से जड़ ही खत्म कर देंगे अंग्रेजों की, उन्होंने बड़ी कोशिश की, जो अंग्रेजों द्वारा बड़ी बेरहमी से कुचल दिया गया। ठीक है, उन्होंने क्या किया, जो इन्होंने कोशिश की थी इन सबको क्या कर दिया, सबकी मेहनत पानी में डाल दी। ठीक है, उनसे ये अंग्रेजों से नहीं जीत पाए। इसके बाद ब्रिटिश साम्राज्य में भारत का समावेश कर दिया। समस्त भारत पर ब्रिटिश शासन होने से भारत अनायास की एकता के सूत्र में बंध गया। एकता तो अंग्रेजों के जाने के बाद ही आई ना हमारे देश में, क्योंकि पहले तो इस जगह पर दूसरे राजा का राज है, फिर वहाँ पे थोड़ी जगह उस राजा ने ले रखी है, तो इस तरीके से पूरा जो भारत था वो एकजुट नहीं था, लेकिन उन्होंने पूरे एक ही उसमें बांध दिया था भारत को। ठीक है, तो रेल तथा जो पाश्चात्य शिक्षा है, मतलब जो रेल वाला सिस्टम है, जो पढ़ाई लिखाई है, तो इन इसने एकता की नींव को और अधिक ठोस बना दिया। जैसे राज राम मोहन रॉय हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती तथा स्वामी विवेकानंद जैसे सामाजिक सदा सामाजिक सुधारकों के कार्यों से इन्होंने क्या किया, जो समाज में सुधार लाने के लिए लड़ते हैं। ठीक है, भारत की स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था नष्ट होने, ब्रिटिश शासन की अनर्थकारी आर्थिक नीतियों के दुष्परिणामों के साथ देश में मध्य वर्ग के उदय होने से राष्ट्रवाद की भावना का तेजी से विकास हुआ। लोगों में क्या हुआ, अपने देश के प्रति जो राष्ट्रवादिता है उसमें लोगों का मतलब इंटरेस्ट बना कि भाई हम ऐसे गुलाम बनकर तो नहीं रह सकते ना, जो हमारी अर्थव्यवस्था है वो तो खराब होती जा रही है, हमारा जो धन है वो तो ये अंग्रेज़ लूट रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया, ये सारे कारण थे कि उनको ये उनसे क्या मिला, उनसे प्रोत्साहन मिला कि भाई अब तो हम लड़ेंगे और इनसे पीछा छुड़ाएंगे। तो आर्य समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, होम रूल लीग जैसी संस्थाओं से लगभग पूरे देश में राष्ट्र भावना का संचार हुआ। इन्होंने कोशिश की लोगों के अंदर जागरूकता पैदा करने की। तो बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, गोपाल कृष्ण गोखले, महात्मा गांधी जी, सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, जवाहरलाल नेहरू, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, अशफाकुल्ला खान जैसे नेताओं व क्रांतिकारियों ने देश की स्वतंत्रता के लिए लंबा संघर्ष किया, अपने लिए लड़े हैं, फाइट की है उन्होंने, तब जाकर हमारे देश को आज़ादी मिली है। कब? इन सब के संयुक्त प्रयास से हमें क्या मिली है, 1947 में स्वतंत्रता मिली है, आज़ादी मिली है। ठीक है, तो इनकी मेहनत के कारण ही आज हम ऐसी ज़िंदगी जी पा रहे हैं। तो ये कुछ फोटोज़ दिए हुए हैं, ये क्या है, ये है राजा राम मोहन रॉय जी, ये है बाल गंगाधर तिलक और ये है सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, चलिए तो प्यारे बच्चों, अपने देश के गौरवशाली अतीत को याद करते हुए और पिछली गलतियों से सबक लेते हुए हमें अब अपना वर्तमान बेहतर करना है और स्वर्णिम भविष्य की योजना बनानी है। है ना इतिहास की यात्रा रोचक। चलिए अब हम चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। तो आपकी वर्कशीट में आज ये चार प्रश्न आपको दिए हुए हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर, ये चारों के चारों क्वेश्चन एक बार फटाफट से कर लेते हैं कि इनके आंसर्स क्या होंगे, लिख लेते हैं। ये है आपका प्रश्न नंबर एक, इतिहास हमारे वर्तमान व अतीत को किस तरह प्रभावित करता है, क्या असर पड़ता है, क्या वर्तमान और अतीत को लेकर हम इतिहास से हम क्या सीखते हैं। देखो, वर्तमान का कारण इतिहास में ही छुपा है, ठीक है। जो वर्तमान आज जो जिंदगी जी रहे हैं वो पिछली जो इतिहास उसकी वजह से ही जी रहे हैं, क्योंकि पिछले पहले तो हम गुलाम थे, लेकिन जो लड़े हैं, जो इतिहास में हुआ है उसके कारण आज हम वर्तमान में आज़ाद हैं, ठीक है। इसलिए वर्तमान का कारण इतिहास में ही छुपा है, जो भविष्य का आधार बनेगा। और इसी से हम अपना भविष्य है कि भाई वो क्यों लड़े हैं, क्योंकि उनकी वो देख रहे थे कि भविष्य में हम आज़ाद होंगे। तो जो इतिहास है वो भविष्य का आधार बनता है और वर्तमान में वर्तमान भी उसी के अंदर छिपा होता है। तो किसी भी समय होने वाली कोई भी घटना किसी न किसी घटना का क्या होती है, परिणाम होती है, उसका रिजल्ट होती है। आज वो लड़ रहे हैं तो उसका रिजल्ट कल को हमें मिलेगा, ठीक है। आज हम पढ़ रहे हैं तो उसका रिजल्ट हमें कल पेपर में मिलेगा। तो इतिहास में जो हमने पढ़ाई की उसकी वजह से आज हम ये हैं, है ना। तो वो क्या होती है, घटना का परिणाम और कारण होती है। इसीलिए इतिहास न केवल अतीत को जानने का साधन है बल्कि भविष्य को आकार देने का एक साधन है। जो हमारा भविष्य है वो पूरा इतिहास पर ही निर्भर करता है। अगर हम आज पढ़ाई करेंगे तो भविष्य में कुछ बन पाएंगे, ठीक है। तो भविष्य में कुछ बनने के बाद हम क्यों बने हैं, क्योंकि हमने पहले पढ़ाई की है। तो इस तरीके से जो इतिहास है वो वर्तमान और अतीत पर बहुत बड़ा प्रभाव डालता है, ठीक है। ये हो गया प्रश्न नंबर एक। चलते हैं अगले प्रश्न पे, प्रश्न नंबर दो।
प्रश्न दो है, यूरोपीय भारत में अपना राजनीतिक प्रभाव जमाने में सफल क्यों हो गए? क्यों मतलब जो अपना व्यापार करने आए थे, किस वजह से वो कर पाए, क्यों वो सक्सेसफुल हो गए, क्यों उन्होंने जीत हासिल की? तो हमें पता है भारत में व्याप्त राजनीतिक अस्थिरता के कारण, यहाँ पे इतनी अस्थिरता थी, लोगों में आपस में ही इतने मतभेद थे कि उनका फायदा उठाकर यूरोपीय व्यापारी भारत में अपना राजनीतिक प्रभाव स्थापित करने में सफल हुए। ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू। प्रश्न नंबर तीन है, भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के उदय के विभिन्न कारणों पर प्रकाश डालिए। जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ था वो इतना ज़्यादा बड़े लेवल पे किस तरीके से हो पाया, क्या कारण थे जिस वजह से लोगों ने एकजुट होकर इतने बड़े पैमाने पे इस इस आंदोलन को किया? तो राष्ट्रीय आंदोलन के उदय के कारण है पहला, जो राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती और स्वामी विवेकानंद जैसे समाज सुधारकों का काम। इन्होंने समाज में इतना ज़्यादा लोगों को जागरूक करने की कोशिश की, इनकी वजह से ही लोगों में राष्ट्रवादिता की भावना आई। दूसरा, भारत की स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था का विनाश। लोगों जो व्यापारी आ रहे थे, अंग्रेज थे, तो उनकी जो हमारी अर्थव्यवस्था थी वो खराब हो रही थी, जो हमारा धन है वो उनके पास जा रहा था। तो ये सारे जो कारण हैं इनकी वजह से लोगों को ये, उनको, उन्होंने समझा और इस चीज़ को जाना और उनके लिए लड़ने के लिए तैयार हुए। तीसरा, ब्रिटिश शासन की विनाशकारी आर्थिक नीतियाँ, जो अलग-अलग रोज़ की रोज़ वो नीति लेकर आ रहे थे कि जिसकी वजह से हमारा जो भारत था वो बिल्कुल नीचे जाता जा रहा था, तो उन नीतियों के कारण लोगों में जागरूकता आई। चौथा, मध्य वर्ग का उदय, जो मध्य वर्ग के लोग थे वो भी अब उठने लगे थे, वो भी साथ देने लगे थे, जो बड़े-बड़े क्रांतिकारी हैं लोग उनके साथ ये जुटने लगे थे। आर्य समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ आंदोलन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, होम रूल लीग जैसे संगठनों के माध्यम से नेतृत्व किया भारत में राष्ट्रवाद की भावना की तेजी से विकास के लिए। लोगों में इतने ज़्यादा आपस में कि अपने राष्ट्र के प्रति जो प्रेम है उसको जागरूक किया। इन जितने भी ये हमारे आर्य समाज, प्रार्थना समाज, ये लोगों को समझाया, जिसकी वजह से उनके अंदर ये राष्ट्रवादिता की भावना आई। तो ये कुछ कारण है जिसकी वजह से भारत में राष्ट्रवादी, राष्ट्रीय आंदोलन के उदय हुआ। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर तीन। अब हम चलते हैं हमारे आखिरी प्रश्न पे, प्रश्न नंबर चार। थोड़ा सा बड़ा है लेकिन ये जैसे फाइव मार्क्स में आपका आ सकता है। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के नायकों के बारे में जानकारी जुटाइए। तो जितने जो हमारे देश के लिए, हमारे देश की आज़ादी को, आज़ादी दिलाने के लिए जो लड़े हैं उनके बारे में हमें लिखना है। जैसे पहले है आचार्य विनोबा भावे, ठीक है, ये भी क्या है, स्वतंत्रता के लिए हमारे लिए जिन्होंने फाइट की है। इन, ये एक स्वतंत्रता सेनानी है और आध्यात्मिक शिक्षक थे। उन्होंने भूदान आंदोलन, भूमि का उपहार के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। सुधारक को वंचित जनता के प्रति गहरी चिंता थी। विनोबा भावे ने एक बार कहा था, सभी क्रांति स्रोत एक आध्यात्मिक है। ठीक है, तो ये हो गया आचार्य विनोबा भावे के बारे में। कम से कम तीन चार तो लिखने ही हैं, इन्होंने बोला है तो, और सबके बारे में दो तीन लाइन तो लिखेंगे ही, इसीलिए थोड़ा सा बड़ा हो जाता है क्वेश्चन।
दूसरा है बाबा आमटे। बाबा आमटे मुँह में चांदी का चम्मच लेकर पैदा हुए बच्चे से बाबा आमटे ने बाद में अपने जीवन को एक सामाजिक कार्यकर्ता में बदल दिया। उनके पास इतना मतलब जिस घर में वो पैदा हुए थे, इतना अच्छा था सब कुछ, लेकिन फिर भी उन्होंने सब छोड़कर जो अपना देश है उसमें बदलाव लाने की कोशिश की और उनमें अपना ध्यान दिया। उन्होंने अपना पूरा जीवन समाज के दबे कुचले लोगों की सेवा के लिए समर्पित कर दिया। उन्हें स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष में शामिल होने के लिए अपना आकर्षक, आशक, आकर्षक पेशा छोड़ दिया। ठीक है, ये हो गया बाबा आमटे के बारे में। तीसरा है डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जीवनी। यहाँ पे इसको जीवनी को हटा दीजिए, अब ठीक है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बारे में तो जिन्होंने बाबा साहेब अंबेडकर के नाम से हम इनको जानते हैं, भारतीय संविधान के निर्माताओं में से एक थे, जिन्होंने हमारा भारतीय जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको बनाया। वे एक प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ और प्रख्यात न्यायविद थे। अस्पृश्यता और जाति प्रतिबंध जैसे सामाजिक बुराइयों को मिटाने के लिए अंबेडकर जी ने प्रयास किया। आपस में जो लोगों को कि भाई नीची जात है, इनको छूना नहीं है, ये नहीं करना, तो इन सारी जातियों को उन्होंने क्या किया, इन सारी जो ये सिस्टम था ये सारा तोड़ा उन्होंने और सबको बराबर रखने की जो उनके लिए लड़े वो, ठीक है, सबको बराबर रखने के लिए। तो ये हो गया डी आर अंबेडकर के बारे में। चौथा है हमारा ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ईश्वर चंद्र विद्यासागर को बंगाल पुनर्जागरण के स्तंभों में से एक माना जाता है। जैसे हमारे घर की जो जैसे किस पर खड़े होते हैं, जो पिलर्स होते हैं खंबे के ऊपर खड़े होते हैं सारे, तो वो उनको बंगाल के जो स्तंभ होते हैं उनको माना जाता था। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं वे राजा राम मोहन द्वारा जो शुरू की गई जो सुधार थे, आंदोलन थे, उनको जारी रखने में कामयाब रहे। विद्यासागर एक प्रसिद्ध लेखक, बुद्धिजीवी और सबसे बढ़कर मानवता के कट्टर अनुयायी थे। मानवता को इतना मानते थे, इंसानियत को इतना मानते थे, लोगों के लिए खड़े रहते थे, तत्पर रहते थे। उन्हें बंगाल का शिक्ष, की शिक्षा प्रणाली में क्रांति ला दी। वहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम था, जो लोग पढ़ाई थी, उस चीज़ों को उन्होंने बढ़ावा दिया। तो ये हो गया प्रश्न नंबर चार। तो ये चार क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। तो चौथे प्रश्न में हमने चार स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में लिखा है। पहला है आचार्य विनोबा भावे, ठीक है, दूसरा है बाबा आमटे, ठीक है, तीसरा है D R doctor B R Ambedkar और चौथा है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो चारों क्वेश्चंस आई होप आपको समझ में आ गए हैं और पूरी वर्कशीट भी, कोई भी डाउट है कहीं पर भी तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.